हालेलुया। वचन सुनने के लिए तैयार हैं? सुनने के लिए तैयार हैं? जीवन पाने के लिए तैयार हैं? शक्ति पाने के लिए तैयार हैं? प्रेज़ द लॉर्ड। अद्भुत वचन परमेश्वर ने दिया है मुझे। हालेलुया। ये वचन आपके लिए याकूब की पत्री एक का दो, याकूब की पत्री एक का दो, इस वचन से मैं आपको बताऊंगा कि इन परीक्षाओं में क्यों परमेश्वर चाहता है कि हम आनंद की बात करें। क्यों परीक्षा एक ऐसा शिव, देखिए Bible की जो शिक्षा है बिल्कुल अलग है। Bible की शिक्षा बिल्कुल अलग है, संसार की शिक्षा से मिलती जुलती नहीं है। Bible की शिक्षा बिल्कुल अलग है। संसार कहता है धन्य है वो इंसान जो पैसे वाला है, जिसके पास गाड़ी है, जिसके पास बंगला है। लेकिन Bible कहती है धन्य है वो जो मन का दीन है, धन्य है वो जो नम्र है। प्रेज़ द लॉर्ड। धन्य है वो जो शोक करता है, धन्य है वो जो धार्मिकता का भूखा और प्यासा है, धन्य है वो। Praise the Lord. हालेलुया। कोई आपके एक गाल पे थप्पड़ मारे, आप दूसरा गाल आगे करें, धन्य है आप। Praise the Lord. इसलिए वो कहता है परीक्षाओं में जब आप पढ़ते हैं तो इसे बड़े ही आनंद की बात समझिए। मैं आपके लिए पढ़ता हूं, उसके बाद हमारी बच्ची पढ़ेगी। हे मेरे भाइयों, जब तुम विभिन्न परीक्षाओं का सामना करते हो तो इसे बड़े आनंद की बात समझो। Praise the Lord. आप कई परीक्षाओं का सामना करते हैं, कई तनाव का सामना करते हैं। आपको लगता है कि आप जीवन में क्या आने वाला है। रिश्तों का डर सताता है, जीवन का डर सताता है, कई परीक्षाएं। आप सुबह से शाम तक कई परीक्षाओं का सामना करते हैं। आप ऑफिस जाते हैं और आपको लगता है कि यार कहीं मुझसे गलती हो जाएगी और मेरा बॉस मुझे निकाल देगा तो क्या करूंगा। कई चीजें ऐसी हैं जो हमारे जीवन में घटित होती हैं। हम कई परीक्षाओं का सामना करते हैं। रोजमर्रा के जीवन की जीवन में हम रोज एक कहीं ना कहीं हर मोड़ पर परीक्षाओं को देखते हैं और डर जाते हैं, डर जाते हैं। लेकिन प्रभु क्या कहता है? जब भी तुम विभिन्न परीक्षाओं का सामना करो तो इसे बड़े आनंद की बात समझो। Praise the Lord. आप परीक्षाओं में आनंद कब महसूस करेंगे? आप परीक्षाओं में आनंद तब महसूस करेंगे जब आप जानेंगे कि यीशु मसीह आप में कौन है। आप परीक्षाओं में आनंद की बात तब महसूस करेंगे जब आप जानेंगे यीशु मसीह के बलिदान को। आप परीक्षाओं में आनंद की बात तब महसूस करेंगे जब आप यीशु के प्रेम को समझेंगे, जब आप परमेश्वर के प्रेम को समझेंगे, जब आप समझेंगे कि क्यों परमेश्वर ने मुझे बनाया। Praise the Lord. आपको पता है परमेश्वर ने आपको अपने स्वरूप में बनाया है।
उसकी समानता आप में है। अपना रूप देखते हुए कहीं कभी आपने परमेश्वर के स्वरूप को अपने अंदर देखने की कोशिश की है? आपने प्रभु को अपने अंदर देखने की कोशिश नहीं की, लेकिन परमेश्वर आप में खुद को देखना चाहता है। परमेश्वर चाहता है कि मैं मैं अपने बच्चे में दिखूं। यीशु चाहता है कि मैं अपने बच्चे में दिखूं। जब मेरा बच्चा चले तो मैं उसके साथ रहूं। लोग कहें कि यह यीशु का बच्चा है। लोग कहें। क्या आप नहीं चाहते? हम परीक्षाएं कब महसूस करते हैं? हम परीक्षाओं का सामना कब पढ़ते हैं? कब परीक्षाएं हमारा सामना करती हैं? कब परीक्षाएं हमारे सामने चट्टान की तरह मजबूत दिखती हैं? कब हमें लगता है कि अब डर है, अब जीवन का अंत हो गया है, अब भविष्य का अंत है, अब अंधेरा है। हमें कब लगता है? जब हम अपने अंदर यीशु को नहीं पाते। हालेलुया। यीशु मसीह हमारे लिए हर दर्द सहन कर चुका है। यीशु मसीह हमारे लिए हर कलेश उठा चुका है। यीशु मसीह हमारे लिए हर सताव सहन कर चुका है। यीशु मसीह हमारे लिए मरकर जिंदा हो चुका है। हमें कुछ नहीं करना, हमें तो सिर्फ उससे प्रेम करना है। और हर पल हमें ये, हमें इस सोच के साथ, इस विचार के संग अपनी जिंदगी को बिताना है कि मैं परमेश्वर के लिए जीवित हूं और मुझे परमेश्वर के लिए जीना है, अपने लिए नहीं जीना है, क्योंकि यीशु मेरे लिए जिया। किसके लिए जिया यीशु? बोलिए यीशु, जोर से बोलिए यीशु मेरे लिए जिया। क्या वो अपने लिए जीने आया था? उसने एक दिन भी अपने लिए जिया? चार सुसमाचार में कितने चैप्टर हैं आपको पता है? चारों सुसमाचार में 89 चैप्टर्स हैं। कितने चैप्टर्स हैं? 89 चैप्टर्स हैं। और इन, इन 89 चैप्टर्स में सिर्फ चार चैप्टर इसमें हैं। इत, सिर्फ चार चैप्टर्स में यीशु मसीह के बचपन के बारे में बताया गया है। पिचासी चैप्टर्स में सिर्फ तीन साल की सेविकाई के बारे में बताया गया है। साढ़े तीन साल की सेविकाई 85 चैप्टर्स में बताई गई है और चार चैप्टर्स में उसके बचपन के बारे में बताया गया है।
और 27 चैप्टर्स में ईशू के 8 दिनों के बारे में बताया गया है। जो अंतिम 8 दिन थे, ईशू मसीह ने जो अंतिम 8 दिन गुजारे वो सिर्फ 27 चैप्टर्स में बताया गया इन चारों सुसमाचारों में। तो आप सोचिए मेरे भाई कि वो जो 3.5 साल थे वो कितने कीमती थे। पिचासी चैप्टर्स, पिचासी अध्याय सिर्फ 3.5 साल की सेविकाई के बारे में बताए जाने हैं। 27 चैप्टर सिर्फ लास्ट के अंतिम 8 दिन जो यीशु मसीह ने धरती पर गुजारे उसके बारे में बताते हैं। वो दिन क्या उसने अपने लिए गुजारे? Praise the Lord, hallelujah. वो प्रार्थना करता है, पिता, पिता दया कर, जैसे तूने मुझसे प्रेम किया है वैसे ये भी प्रेम करे, जैसे तू मुझ में रहता है वैसे ये भी मुझ में, हम में आए, हम इनमें रहें। यीशु चाहता है कि वो आप में रहे। Praise the Lord. यूहन्ना 17 का 21। वो चाहता है कि मैं अपने बच्चे के अंदर रहूं, मेरा अक्स मेरे बच्चे में दिखे, क्योंकि शुरू से ही उसने कहा है आओ हम इन्हें समानता में अपने स्वरूप में रचें। वो चाहता है कि मेरा बच्चा मेरे मुझसे पहचान मुझसे पहचाना जाए, मेरा स्वरूप मेरे बच्चे में आए, मेरी समानता मेरे बच्चे में आए। यही तो यीशु करने आया था धरती पर। हम जो भूल चुके थे, यीशु मसीह यही तो याद दिलाने के लिए आया था कि पिता के द्वारा, पिता के ही द्वारा तुम अपने जीवन को प्राप्त कर सकते हो। क्या लिखा है यूहन्ना 17 का 21, जैसा तू है पिता मुझ में है और मैं तुझ में हूं, वैसे ही वे भी, कौन? हम भी। बोलिए हम भी। वैसे ही हम भी हम में हों, इसलिए कि जगत कि जगत प्रतीति करे कि तूने मुझे भेजा है। वो चाहता है कि जैसे पिता यीशु में है, पिता और यीशु किस में रहे? हम में। Praise the Lord, praise the Lord. इसलिए जब परीक्षाएं आती हैं तो वो कहता है बड़े आनंद की बात समझो। उन लोगों के लिए आनंद की बात होगी जो यीशु के अपने अपने को जो यीशु को अपने साथ रखते हैं। Praise the Lord. क्योंकि यीशु मसीह परीक्षाओं में नहीं पड़ा, बहुत पढ़ा। इब्रानियों चार का चार का पंद्रह, इब्रानियों चार का पंद्रह क्या कहता है? वो हमारा ऐसा महायाजक था प्रेज़ द लॉर्ड। यीशु मसीह कौन था? बोलिए, यीशु मसीह हमारा महायाजक था। ऐसा महायाजक था। इब्रानियों का चार का पंद्रह। यस,
क्योंकि हमारा ऐसा महायाजक नहीं जो हमारी निर्बलताओं में हमारे साथ दुखी न हो सके, वरन वह सब बातों में हमारे समान परखा तो गया तो भी निष्पाप निकला।
हाँ, प्रेज़ द लॉर्ड। क्योंकि हमारा ऐसा महायाजक, महायाजक नहीं, कौन? यीशु, जो हमारी निर्बलताओं में हमारे साथ दुखी ना हो सके, वरन वो सब बातों में हमारी नहीं परखा तो गया तो भी निष्पाप निकला। Praise the Lord. उसने वो जीवन जिया, उसने भी दुख सहे, उसने भी दर्द सहा, वो भी परीक्षाओं से गुजरा। क्या वो नहीं गुजरा? वो हमारा ऐसा महायाजक है जो हमारी निर्बलताओं में हमारे साथ था। उसने दुख उठाया, उसने परीक्षाओं में वो अपने जीवन वो सहा, कष्ट सहे, दुख सहा, लेकिन फिर भी पाप नहीं किया। हमें यही तो हमारे लिए आनंद की बात है। शैतान परीक्षाओं में तो हमसे पाप करवाता है। हम कब पाप करते हैं? मुझसे बात करिए, कब पाप करते हैं? जब आप परीक्षाओं में आते हैं, जब आपको कुछ दिखता नहीं है, सूझता नहीं है कि हम क्या करें, जब आपको अंधकार लगता है, जब आपको डर लगता है, जब आपको लगता है कि अरे मेरे जीवन में अंधकार है, जब आपको लगता है कि अब क्या होगा, कोई रास्ता नहीं मिलता आपको, और शैतान आपसे पाप करवाता है, आपसे झूठ बुलवाता है, आपको धोखा, आपसे धोखा दिलवाता है। आपके अंदर धोखा देने की भावना आती है, स्वार्थ की भावना आती है, लालच की भावना आती है, हत्या की भावना आती है। आप डरते नहीं अपने चरित्र की हत्या करने से। इसलिए याकूब की पत्री चार का दो क्या कहता है कि तुम मांगते तो हो, पाते नहीं, और जब तुम नहीं पाते हो तो हत्या करते हो। हत्या करते हो। किसकी हत्या करते हो? अपने चरित्र की, अपनी पवित्रता की हत्या करते हो, अपनी दीनता की हत्या करते हो, अपने, अपनी नम्रता की हत्या करते हो, क्योंकि तुम्हें पाना चाहिए, मुझे मिलना चाहिए, मैं लेना चाहिए। जो आप मांगते हैं मुझे नौकरी मिलनी चाहिए, चाहे इसके लिए मुझे धोखा देना पड़े। Praise the Lord. हत्या करते हैं हम। क्यों? क्योंकि आप परीक्षाओं में डर जाते हैं, आप डर जाते हैं, आप विश्वास ही नहीं करते कि प्रभु है संभालने वाला, प्रभु है देवने देने वाला, प्रभु है। Praise the Lord. रोमियो आठ का बत्तीस क्या कहता है? रोमियो आठ, आठ का बत्तीस कहता है कि वो जिसने अपने इकलौते पुत्र को हमारे लिए नहीं रख छोड़ा, क्या वो हमें सब कुछ उदारता से नहीं देगा? हेलो, यही तो आनंद की बात है, यही तो आनंद की बात है। अगर परीक्षाएं आती हैं आपके जीवन में और आप ये महसूस करते हैं कि वो जिसने अपने इकलौते पुत्र को भी नहीं रख छोड़ा परंतु उसे हम सबके लिए दे दिया, वो उसके साथ हमें सब कुछ उदारता से क्यों नहीं देगा? यही तो आनंद है, यही आनंद है। क्योंकि मेरा यीशु कभी सोता नहीं है, वो जीवित है, वो सर्व शक्तिमान है और सर्वज्ञानी है वो। Praise the Lord. तो क्या कहता है, जब भी तुम विभिन्न परीक्षाओं में पड़ो तो इसे बड़े ही आनंद की बात समझो। जब आप परीक्षाओं में पढ़ेंगे, परीक्षाएं आपके सामने होंगी, प्रेज द लॉर्ड, तो आप प्रभु को महसूस करेंगे। Praise the Lord. दूसरा कुरिन्थियन बारह का नौ, जब हम निर्बल होते हैं तभी उसका सामर्थ हमारे जीवन में प्रकट होता है। Praise the Lord. जब मैं दुखी होता हूं, जब मैं शून्य होता हूं, तो वो मुझे उठाता है। जब मैं गिरा हुआ होता हूं, वो मुझे उठाकर गड्ढे से और अपने, अपने सीने से लगा लेता है। Praise the Lord. वो इतना प्यारा पिता है, वो इतना प्यारा पिता है, वो हमसे बहुत प्रेम करता है। मेरा अनुग्रह तेरे लिए बहुत है, क्योंकि मेरी सामर्थ निर्बलता में ही सिद्ध होती है। यही तो है आनंद की बात कि उसका सामर्थ मेरी निर्बलता में सिद्ध होता है। धन्य है मैं निर्बल हूं और मुझे निर्बल ही होना है। पौलुस कहता है कि मुझे बल नहीं चाहिए, मुझे शक्ति नहीं चाहिए, मुझे मान नहीं चाहिए, मुझे सम्मान नहीं चाहिए, मैं निर्बल रहना चाहता हूं क्योंकि मैं यीशु मसीह के साथ रहना चाहता हूं। इसलिए गलातियों दो का बीस क्या कहता है? प्रेज़ द लॉर्ड. पढ़ो बेटा, जल्दी पढ़ो। गलातियों दो का बीस, मैं अब जीवित नहीं रहा, कौन मुझ में जीवित है? जोर से मुझसे बातें करिए, कौन जीवित है? पढ़िए बेटा, गलातियों दो का बीस, मैं मसीह के साथ क्रूस पर चढ़ाया गया हूं और अब मैं जीवित नहीं रहा, मुझ में मसीह जीवित है और मैं शरीर में अब जो जीवित हूं तो केवल उस विश्वास से जीवित हूं जो परमेश्वर के पुत्र का है, जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे लिए अपने आप को दे दिया। हालेलुया। यही तो आनंद की बात है।
कि उसने मेरे लिए खुद को दे दिया, इसलिए मैं अब जीवित नहीं हूं। आप जीवित हैं? कितने लोग यहां जीवित हैं? मैं मरा हूं। मुझ में कौन जीवित है? मुझ में कौन जीवित है? आमीन। और मुझ में अगर यीशु मसीह जीवित है तो परीक्षा में आनंद है। मुझ में यीशु जिंदा है। क्या मेरी परीक्षा है? क्या आपकी परीक्षा है? कौन हमारी परीक्षा कर सकता है? कौन है हमारी परीक्षा करने वाला? जब परी-, जब परमेश्वर हमारे साथ है। हालेलुया। रोमियो आठ का तैंतीस निकालिए, तैंतीस चौंतीस। ये सब कुछ परमेश्वर की ओर से हो रहा है। रोमियो आठ का तैंतीस पढ़ो बेटा।
परमेश्वर के चुने हुओं पर दोष कौन लगाएगा?
हाँ, कौन लगाएगा दोष? बोलो बेटा।
परमेश्वर ही है जो उनको धर्मी ठहराने वाला है।
हाँ
फिर कौन है जो दंड की आज्ञा देगा?
हाँ,
मसीह है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी भी उठा और परमेश्वर के दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है।
प्रेज द लॉर्ड। हाँ, प्रेज द लॉर्ड। इसलिए हमें डरने की बात नहीं है, हमें नहीं डरना है। क्या हमें डरना है? बोलिए, क्या हमें डरना है? हाँ, परमेश्वर ही है जो हम पर ध-, हमें धर्मी ठहराता है। परमेश्वर है जो हमें आशीष देता है। परमेश्वर ने अपने आप हमें, हमें श्रापों से, पापों से मुक्त किया, अपने आप। दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह निकालिए। अपने आप उसने हमारे सामने मेल मिलाप का हाथ बढ़ाया। उसने मेरे और आपके सामने क्या किया? मेल मिलाप का हाथ बढ़ाया। दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह, बेटे पढ़ो।
ये सब बातें परमेश्वर की ओर से है,
ये सारी बातें परमेश्वर की ओर से हैं।
जिसने मसीह के द्वारा अपने साथ हमारा मेल मिलाप कर लिया और मेल मिलाप की सेवा हमें सौंप दी है।
हाँ हाँ, प्रेज द लॉर्ड। जिसने मसीह के साथ, मसीह के द्वारा हमसे मेल मिलाप कर लिया। यीशु मसीह को भेजा ताकि वो हमारा मेल मिलाप कराए। और क्या किया है? हमें मेल मिलाप की सेविकाई दी है। जिस तरह यीशु ने हमारा मेल मिलाप परमेश्वर से किया है, उसी तरीके से हमें भी परमेश्वर के खोए हुओं का मेल मिलाप परमेश्वर से करवाना है। और हम घर में बैठे हुए हैं, हम घर में बैठे हुए, छांव में, एसी में, आज धूप बहुत है, परीक्षा क्यों नहीं आएंगी? इसलिए आप परीक्षाओं में आनंद महसूस नहीं करते। यीशु मसीह परीक्षाओं में आनंद महसूस करता था क्योंकि वो अपना जीवन नहीं जीता था, आनंद महसूस करता था परीक्षाओं में, क्योंकि वो परमेश्वर का जीवन जीता था। जो परमेश्वर कहता था वही करता था। यूहन्ना बारह का उनचास, यूहन्ना बारह का उनचास, पचास। हालेलुया,
क्योंकि मैंने अपनी ओर से ये बातें नहीं की, परंतु पिता जिसने मुझे भेजा है उसी ने मुझे आज्ञा दी है कि क्या क्या कहूँ और क्या क्या बोलूँ।
Praise the Lord. जिस तरीके से यीशु मसीह ने पिता के हर वचन को इस धरती तक पहुंचाया, मेरे भाई मेरी बहन, हमें भी यीशु के वचन को हर भाई बहन तक पहुंचाना है। जब तक हम ये करेंगे आप परीक्षा में नहीं पड़ेंगे। जब तक आप ये करते रहेंगे मेरे भाई, उस मेल मिलाप की सेविकाई को आगे बढ़ाते रहेंगे, आप परीक्षाओं में आनंद का अनुभव करेंगे। और जिस दिन आपने ये काम करना बंद कर दिया ना, आप परीक्षाओं में सताव महसूस करेंगे। लिख लो बात। जिस दिन आप उस मेल मिलाप की सेविकाई को, आपको मेल मिलाप की सेवा दी है। हेलो, अठारह पकड़ाओ, दोबारा पढ़ाओ। दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह क्या लिखा है कि उसने यीशु मसीह के द्वारा हमसे मेल मिलाप कर लिया और हमें मेल मिलाप की सेवा दी है, यानी कि मेल मिलाप का काम दिया है हमने हमें। हमारा काम क्या है? दूसरा कुरिन्थियन पांच का अठारह, और बातें पर और मेल मिलाप की सेवा हमें सौंप दी है कि हमें मेल मिलाप की सेवा करनी है। मेरे भाई मेरी बहन, जब तक आप उस मेल मिलाप की सेवा के द्वारा परमेश्वर के वचन उन अन्य जातियों तक, उन अविश्वासियों तक पहुंचाते रहेंगे जिनको प्रभु नहीं जानता है, जिन जो प्रभु को नहीं जानते हैं, आप परीक्षा में आनंद महसूस करेंगे। और अगर आप नहीं करेंगे, चाहे आप कितने भी बड़े विश्वासी क्यों ना है, आप परीक्षाओं में तनाव महसूस करेंगे, डर महसूस करेंगे। आपको नहीं पता परमेश्वर का सामर्थ उस सुसमाचार के साथ है।
जब आप परमेश्वर का वचन लेके चलते हैं ना, तो परमेश्वर आपके साथ काम करता है। मरकुस सोलह का उन्नीस, मरकुस सोलह का उन्नीस। जब आप प्रभु का काम करते हैं तो प्रभु आपके साथ काम करता है। और जब प्रभु आपके साथ काम करता है ना मेरे भाई, तो आपके जीवन में कोई भी परीक्षा आनंद ही लेकर आएगी। पढ़िए बेटा।
प्रभु यीशु उनसे बातें करने के बाद स्वर्ग पर उठा लिया गया और परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया।
हाँ, आप परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया यीशु मसीह। ये मरकुस का अंतिम है वचन, बीसवां अभी आएगा कि पर यीशु मसीह कहाँ बैठ गया? परमेश्वर की दाहिनी ओर बैठ गया।
परमेश्वर की दाहिनी ओर।
अब दाहिनी ओर बैठकर उसका क्या काम है देखिए आप।
और उन्होंने निकलकर हर जगह प्रचार किया।
किन्होंने? चेलों ने।
चेलों ने।
चेलों ने निकलकर हर जगह प्रचार किया और
और प्रभु उनके साथ काम करता रहा।
कौन सा प्रभु?
यीशु मसीह।
हाँ, और यीशु उनके साथ काम करता रहा और उन चिन्हों के द्वारा जो साथ साथ होते थे वचन को दृढ़ करता रहा। आमीन। हेलो, यीशु स्वर्ग चला गया, अभी कहां बैठा यीशु? कहां है? Praise the Lord. आप अगर धरती पर परमेश्वर के मेल मिलाप की सेविकाई करते हैं, सुसमाचार सुनाते हैं, तो यीशु मसीह कहां होता है? आपके साथ। चिन्ह कौन कर रहा है? चिन्ह चमत्कार कौन दिखा रहा है? यीशु। मैं नहीं दिखा रहा हूं, आप नहीं दिखा रहे। जब यीशु मसीह आपके संग काम कर रहा है मेरे भाई, तो आपके जीवन में परीक्षाएं कोई भी स्थान नहीं रखती हैं, कोई स्थान नहीं रखती। परीक्षाएं कब आपको तनाव देती हैं? जब आप अपने अंदर यीशु को नहीं पाते हैं, जब आप यीशु मसीह को महसूस नहीं करते हैं, जब आपने अपने अंदर यीशु मसीह के प्रेम को रखा नहीं हुआ है। हमें हर पल यीशु के प्रेम को रखना है। Praise the Lord. हमें हर पल यीशु के प्रेम को अपने अंदर रखना है। हमारे अंदर उसका प्रेम जीवित रहना चाहिए, कैसी भी स्थिति हो, कैसी भी स्थिति हो। रोमियो आठ का अठारह, कैसी भी स्थिति हो, हर उस स्थिति में परमेश्वर का प्रेम सबसे बड़ा है।
क्या लिखा है बोलो बेटा?
क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस समय के दुख और क्लेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकट होने वाली है कुछ भी नहीं है।
कुछ भी नहीं है। आपका कोई भी दुख जो इस समय बीत रहा है आपके ऊपर, कोई भी विपत्ति जो आपके ऊपर बीत रही है इस समय, कोई भी कलेश जो इस समय आपके ऊपर बीत रहा है, वो आने वाली महिमा के सामने कुछ भी नहीं है। एक गर्भवती औरत जब मां बनने वाली होती है, उसको कई दुख आते हैं, पीड़ाएं होती हैं, रात को सो नहीं पाती बेचारी, खा नहीं पाती, उल्टियां होती हैं, दर्द होता है। लेकिन जैसे ही एक बच्चे को जन्म देकर उसका चेहरा देखती है, वह सब कुछ भूल जाती है, सब कुछ भूल जाती है। याद रहता है उसे? नहीं, भूल जाते हैं। हाँ कोई बात नहीं, इसके सामने मेरा कोई भी दुख मायने नहीं रखता। मैं नौ महीने तड़पती थी, लेकिन मेरे बच्चे को मैंने देख लिया, गया। Praise the Lord. अरे वो तो गर्भवती माँ है। आप एज ए पिता जब सताव या टेंशन से मुसीबत सुबह शाम तक थके आ रहे आते हैं घर में और दरवाजा खोलते हैं अपने बच्चे को देखते हैं, भूल जाते हैं। होता है कि नहीं होता है? प्रेज़ द लॉर्ड, मेरा बच्चा मेरे सामने। होता है कि नहीं होता है? इसलिए ये जो दुख, ये जो मुसीबत है, ये कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है जो सुख हमें मिलने वाला है, जो आशीष मिलने वाला है। यीशु मसीह बादलों पे सवार होकर आएगा और हमको अपने साथ लेकर जाएगा। ये आशा हमारे जीवन में अद्भुत है। इस आशा को अपने अंदर से मत निकालिए, चाहे परीक्षाएं हों, लेकिन ये आशा आपके अंदर रहे कि यीशु मसीह आएगा और हमें लेकर जाएगा। उस आशा में अपने जीवन को गुजारिए, आप हर परीक्षा में आनंद का अनुभव करेंगे। Praise the Lord, hallelujah. आज का वचन हमने ग्रहण किया, आशीष पाया। बोलिए यीशु मसीह की, बोलिए यीशु मसीह की। जोर से तालियां बजाइए पिता परमेश्वर के लिए, पवित्र आत्मा के लिए, यीशु मसीह के लिए। कोई बोलेगा हालेलुया।